हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कीजिए मेरा यूट्यूब चैनल Rsgio24 की लेटेस्ट अपडेट और ट्रेनिंग के लिए और नोटिफिकेशन बेल ऑन रखिए ताकि कोई भी यूज़फुल वीडियो मिस ना हो।
दोस्तों, आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि आपका जो भी पैकेज है और आपकी टीम में भी अलग अलग पैकेज वाले पर्सन आएंगे, मेंबर आएंगे, तो उसके हिसाब से आपको कितना इनकम किस लेवल से मिलेगा फ्रेंड, ठीक है। तो इस वीडियो को ध्यान ध्यान से देखिएगा क्योंकि मैं इसमें आपको नोट पेन और पेन लेकर आपको सारी कैलकुलेशन समझाने जा रहा हूँ, क्योंकि बहुत लोगों का कन्फ्यूजन होता है कि कैसे मिलेगा, हमारा पैकेज सिल्वर है, हमारा पैकेज गोल्ड है, हमारा पैकेज डायमंड है, लेकिन हमारी टीम में अलग अलग पैकेज वाले लोग आएंगे तो हमको कैसे कमीशन डिस्ट्रीब्यूट होगा, ठीक है। तो सबसे पहले लेवल चार्ट देख लीजिए, यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन परसेंटेज यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात लेवल की इनकम मैंने बताई है, ठीक है, ये जो हमारे प्लान में है। परसेंटेज कि आपको पहले लेवल से टेन परसेंट, दूसरे लेवल से पाँच, तीसरे लेवल से पाँच, फोर्थ लेवल से तीन, फिफ्थ लेवल से तीन, सिक्स लेवल से दो और सेवन्थ लेवल से एक परसेंट मिलेगा। मतलब कि पहले लेवल पे जो भी बंदा उसकी अर्निंग होगी उसका टेन परसेंट, यानी कि मान लीजिए आप, आपके फर्स्ट लेवल पे सिल्वर है कोई तो उसको छः रुपया मिलता है एडव्यू का, पता है, तो उसका आपको टेन परसेंट यानी कि साठ पैसा मिलेगा। सेकंड लेवल पे आपके सिल्वर है उसको उसका फाइव परसेंट यानी कि तीस पैसा, ओके। थर्ड लेवल पे मान लीजिए कोई सिल्वर है तो उसको छः रुपया मिला, आई मीन उसका खुद को सेल्फ का छः मिलेगा लेकिन आपको फाइव परसेंट यानी कि तीस पैसा, ओके। उसी तरह फोर्थ लेवल से पॉइंट वन मतलब अठारह पैसा, फिफ्थ लेवल से अठारह पैसा, सिक्स लेवल से बारह पैसा, सेवन्थ लेवल से छः पैसा। मान लीजिए आपकी पूरी टीम गोल्ड की है, ठीक है, तो गोल्ड को आप, आपको पहले लेवल से मिलेगा एक रुपया अस्सी पैसा, दूसरे लेवल पे कोई मेंबर होगा गोल्ड का तो नब्बे पैसा, तीसरे लेवल से नब्बे पैसा, चौथे लेवल से फिफ्टी फोर पैसा, फिफ्थ लेवल से फिफ्टी फोर, सिक्स लेवल से थर्टी सिक्स पैसा, सेवन्थ लेवल से अठारह पैसा, इस परसेंटेज के हिसाब से, ठीक है, काउंट कर लीजिएगा आप। डायमंड मेंबर है आपकी पूरी की पूरी टीम, तो पहले लेवल से आपको सेल्फ को छत्तीस रुपया मिलेगा, पहले लेवल से तीन रुपया साठ पैसा टेन परसेंट के हिसाब से, दूसरे लेवल पे फाइव परसेंट के हिसाब से एक रुपया अस्सी पैसा, तीसरे लेवल पे फाइव परसेंट के हिसाब से एक एक रुपया अस्सी पैसा, चौथे लेवल पे तीन परसेंट के हिसाब से एक रुपया आठ पैसा, पाँचवें लेवल पे तीन परसेंट के हिसाब से एक रुपया आठ पैसा, छठे लेवल पे दो परसेंट के हिसाब से बहत्तर पैसा और सातवें लेवल पे एक परसेंट के हिसाब से पॉइंट छत्तीस पैसा यानी कि छत्तीस पैसा। तो ये आपकी पूरी टीम अगर सिल्वर है तो इस तरह से इनकम, गोल्ड है एक से सेवन लेवल तक तो इस तरह से इनकम, एक एक मेंबर अगर आप देख ले तो इनकम, डायमंड है तो इस तरह से इनकम। अब बात करते हैं कि मान लीजिए आपकी आईडी सिल्वर में है, और आपके नीचे अलग अलग पैकेज आईडी लगी हुई है, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा, आपकी आईडी यहाँ सेल्फ में लगी है सिल्वर में, ठीक है। आपको मिलेगा सेल्फ का छः रुपया। मैंने यहाँ एक दो तीन लेवल की इनकम दिखाई है, आप इसको एक से सात लेवल की इनकम भी ऊपर देखिए चार्ट है उसके हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। मैंने एग्जांपल के लिए यहाँ पर एक दो तीन लेवल के दिखाई है क्योंकि ये सेल्फ सिल्वर गोल्ड और डायमंड पैकेज है। मान लीजिए आपकी आईडी सिल्वर है, आपको सेल्फ के डेली छः रुपये मिलते हैं एडव्यू के, ठीक है, एक्टिव एडव्यू के। अब आपके फर्स्ट लेवल पे कोई बंदा है जिसके आईडी एक सौ चौबीस के सिल्वर है, तो उसको मिलेगा छः रुपया, उसको भी छः रुपया मिलेगा क्योंकि सिल्वर है। और आपके आईडी भी सिल्वर है तो आपको उससे मिलेगा पहले लेवल से साठ पैसा, जैसे यहाँ पर दिखाया है साठ पैसा, ठीक है, सिल्वर का। अब मान लीजिए आपके सेकंड लेवल में एक बंदा है जिसकी आईडी गोल्ड है, उसको सेल्फ के मिलेंगे अठारह रुपये क्योंकि उसकी आईडी गोल्ड है, लेकिन आपके आईडी सिल्वर है तो आपको सिल्वर के चार्ट के हिसाब से मिलेगा पैसा तीस पैसा, क्योंकि यहाँ पर देखिए सेकंड लेवल पे तीस पैसा है सिल्वर मेंबर का कमीशन, क्योंकि आप सिल्वर हो, ठीक है। ये बंदा गोल्ड में है क्योंकि उसके आईडी गोल्ड से एक्टिव से हज़ार रुपये, उसको सेल्फ का अठारह रुपया मिलेगा, लेकिन आपके आईडी सिल्वर है तो सिल्वर चार्ट के हिसाब से सेकंड लेवल से तीस पैसा मिलेगा आपको फाइव परसेंट के हिसाब से, क्योंकि आपकी आईडी सिल्वर में है। अब उसी तरह थर्ड लेवल पे आपके कोई डायमंड वाला बंदा है जिसने अपनी आईडी डायमंड से एक्टिव की हुई है, तो उसको सेल्फ का छत्तीस रुपया मिलेगा, लेकिन आपके आईडी सिल्वर में है इसलिए आपको थर्ड लेवल से तीस पैसा मिलेगा, क्योंकि सिल्वर के थर्ड लेवल से फाइव परसेंट के हिसाब से, ये फाइव परसेंट के हिसाब से तीस पैसा मिलेगा यहाँ पर। तो आपकी आईडी जिस भी पैकेज में है उसके हिसाब से आपके डाउनलाइन में जो भी आईडी होगी उसके हिसाब से आपको कमीशन डिस्ट्रीब्यूट होगा, ठीक है। अब उस तरह बात करते हैं गोल्ड। तो गोल्ड में किस तरह से होगा, मान लीजिए आपकी आईडी गोल्ड में एक्टिव है, आपको सेल्फ के अठारह रुपये मिलेंगे, ओके। अब मान लीजिए आपके पहले लेवल पे कोई सिल्वर वाला बंदा है, दूसरे लेवल पे कोई गोल्ड वाला बंदा है, तीसरे लेवल पे कोई चौबीस सौ वाला बंदा है। तो सिल्वर वाले बंदे को, सिल्वर पैकेज वाले बंदे को छः रुपया उसका मिलेगा खुद का, क्योंकि उसकी सिल्वर में आईडी एक्टिव है, तो आपको उसका टेन परसेंट यानी कि सिक्सटी पैसा मिलेगा, ओके। अब दूसरे लेवल पे आपके गोल्ड बंदा है तो उसको मिलेगा अठारह रुपया, और आपकी भी आईडी गोल्ड में एक्टिव है तो यहाँ पर देख लेते हैं गोल्ड में सेकंड लेवल पे यहाँ क्या है, सेकंड लेवल पे नब्बे पैसा मिलना चाहिए आपको। तो सेकंड लेवल से आपकी आईडी भी गोल्ड है, इसकी आईडी भी गोल्ड है, तो उसको अठारह रुपया मिलेगा, तो आपको मिलेगा नब्बे पैसा यहाँ पर, ठीक है। अब तीसरे लेवल पे कोई डायमंड वाला बंदा है, छत्तीस रुपया उसको खुद का मिलेगा क्योंकि उसकी आईडी डायमंड में एक्टिव है, ओके। लेकिन आपके आईडी गोल्ड में है तो आपको गोल्ड के चार्ट के हिसाब से नब्बे पैसा मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो गोल्ड में थर्ड लेवल से, यानी कि one two three, third level से नब्बे पैसा आपको मिलेगा क्योंकि आपकी आईडी गोल्ड में एक्टिव है। तो दोनों का कॉम्बिनेशन है, आपकी आईडी जिस पैकेज से एक्टिव है प्लस डाउन लाइन की आईडी जिस पैकेज से एक्टिव है, ठीक है। अब बात करते हैं डायमंड, इसको बोल सकते हैं बिल्कुल फुल फ्लैंज प्लान। आपको टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है कि आपके डाउन लाइन में एक से सेवन लेवल में कौन सिल्वर वाला है, कौन गोल्ड वाला है, कौन डायमंड वाला है। जो भी सिल्वर वाला होगा उसकी खुद की इनकम उसको मिलेगी, उसका टेन परसेंट आपको मिलता जाएगा। लेकिन ये नहीं होगा कि आप सिल्वर हो तो आपको गोल्ड का कमीशन आपको सिल्वर के हिसाब से ही मिले, आ, मिलेगा, ठीक है। और आप गोल्ड हो तो कोई डायमंड वाले की अर्निंग आपको नहीं मिलेगी क्योंकि आप गोल्ड हो तो आपको गोल्ड के हिसाब से मिलेगा। लेकिन आपकी डायमंड आईडी एक्टिव है तो आपको आपके डाउन में चाहे सिल्वर हो, गोल्ड हो, चाहे डायमंड हो, उसके पैकेज के हिसाब से आपको अर्निंग मिलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हो, आप डायमंड हो आपको सेल्फ के मिल जाएंगे डेली के छत्तीस रुपये। अब यहाँ पर कोई आपके फर्स्ट लेवल पर सिल्वर है, ठीक है, तो उसको छः रुपया मिला तो उसका टेन परसेंट यानी कि साठ पैसा आपको मिलेगा। फिर से कैलकुलेशन यहाँ पर देखते हैं, सिल्वर मेंबर उसको छः मिला तो आपको उसका टेन परसेंट यानी कि सिक्सटी परसेंट। बंदे को जो कमीशन मिलेगा उसका परसेंटेज वाइज चार्ट के हिसाब से आपको पैसा मिलेगा। अब कोई गोल्ड है यहाँ पर, ठीक है, सेकंड लेवल पर कोई गोल्ड मेंबर है, उसको मिलेगा अठारह रुपया, तो गोल्ड के हिसाब से आपको यहाँ सेकंड लेवल से चार्ट के हिसाब से नब्बे पैसा मिलना चाहिए, तो आपको मिल जाएगा नब्बे पैसा, ठीक है। अब जैसे आपकी आईडी डायमंड में एक्टिव है, उसकी भी आईडी थर्ड लेवल वाले की चौबीस सौ में एक्टिव है, तो उसको छत्तीस रुपया मिलेगा। और आपको डायमंड पैक के हिसाब से जो चार्ट है एक रुपया अस्सी पैसा थर्ड लेवल से मिलेगा। यहाँ पर देख सकते हो एक रुपया अस्सी पैसा थर्ड लेवल से। तो फ्रेंड ये कॉम्बिनेशन है आपका पैकेज और आपकी डाउनलाइन का पैकेज, देख सकते हो आप अच्छे से, आपका पैकेज और आपके डाउनलाइन का पैकेज। आपका जो भी पैकेज होगा उस, उसका आप एक से सेवन लेवल का परसेंटेज देख लीजिए, उसके हिसाब से आपको डाउनलाइन वाला चाहे जो भी पैकेज में हो, लेकिन आपको अपने पैकेज के हिसाब से ही मिलेगा, ओके।
और दूसरा आपका भी कोई भी पैकेज होगा, लेकिन डाउन वाले का पैकेज भी जो हो तो उसके हिसाब से उसी लेवल का कमीशन मिलेगा। तो मिक्स यहाँ पर रिजल्ट होगा। जिसका भी बड़ा पैकेज होगा, मान लीजिए डायमंड पैकेज होगा, उसको डाउन लाइन में चाहे सिल्वर हो, गोल्ड हो, डायमंड हो, ठीक है, तो सिल्वर का, सिल्वर वाला को सिल्वर का मिलेगा, उसके परसेंटेज के हिसाब से आपको मिलेगा, ठीक है। गोल्ड वाले को जो मिलेगा उसका परसेंटेज के हिसाब से आपको मिलेगा, और डायमंड वाले का जो होगा उसके परसेंटेज के वाइज के हिसाब से आपको मिलेगा। मीन्स आपका पैकेज टॉप लेवल का होगा तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, सिल्वर गोल्ड डायमंड सभी की इनकम आएगी। लेकिन लॉस कहाँ होगा, अगर आप सिल्वर मेंबर हो तो आपको डायमंड वाले यूज़र से कम पैसा मिलेगा, गोल्ड वाले पैकेज से कम पैसा मिलेगा। आप गोल्ड वाले हो तो आपको सिल्वर और गोल्ड का मिलेगा, लेकिन डायमंड का कम मिलेगा, जो कि छः गुना इनकम है, और गोल्ड जो कि सिल्वर से तीन गुना इनकम है। लेकिन आप डायमंड वाले हो तो आपको तीन गुना इनकम भी मिलेगी, छः गुना इनकम भी मिलेगी, जो आपके डाउनलाइन में पैकेज है। तो एक कैलकुलेशन बहुत सिंपल सा, थोड़ा समझने जैसा है, लेकिन एक बार आपको दिमाग में बैठ गया तो कोई दिक्कत नहीं होगी फ्रेंड। तो इस तरह से आप काउंट कर सकते हो कि आपकी टीम से आपको किस लेवल से कौन सी अर्निंग मिली। लेकिन रिकमेंड हम यही करते हैं कि डायमंड पैकेज एक्टिव करके वर्क करो। Okay friend, all the best.